Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। ये पास्ता देखिए, आपको इसमें कुछ न्यू लग रहा है? नहीं ना, बट ये न्यू है। एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। इसका नाम है pav bhaji pasta. ये इतना टेस्टी बनता है कि अगर एक बार आपने खा लिया तो आप इसे डेफिनेटली दोबारा बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने ढाई से तीन लीटर पानी रखा है पैन में गर्म होने के लिए। ज़्यादा ले लें जिसमें पास्ता अच्छे से डूब जाए। इसमें डाल देंगे नमक एक छोटी चम्मच और 400 ग्राम पास्ता का मैं यूज़ कर रही हूँ। आप इसमें कोई भी पास्ता का यूज़ कर सकते हैं या मैक्रोनी भी ले सकते हैं, किसी भी शेप का। इसे थोड़ा मिक्स कर दें और इसे हम ढक कर पकने दें। इसे हम 90% तक कुक करेंगे। देखिए अच्छा सा बॉयल आ गया है। इसे अब हम खुले में दो मिनट तक पकाएंगे। इस तरह से स्टर कर दे ताकि ये नीचे सटे ना। इसमें हमने ऑयल का यूज़ नहीं किया है। ये मैंने जो पास्ता लिया है ये व्हीट फ्लावर और ग्राम फ्लावर से बना हुआ है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये ऑलमोस्ट पक गया है। एक बार चेक कर लेती हूँ। जब हम इसे काटें तो ऐसा लगना चाहिए कि अभी थोड़ा कच्चा है, मतलब 90% कुक हो चुका है। अब हम इसे ड्रेन आउट कर लेंगे। पास्ता के साथ साथ हम इसमें थोड़ा पानी भी निकालेंगे जो कि आगे चल के इसे टेक्सचर देगा। बाकी पानी को हम फेंक देंगे। गैस पर हमने पैन रख लिया है। इसमें डाल देंगे एक बड़ी चम्मच सरसों का तेल। आप जो तेल यूज़ करते हैं वो ले लीजिएगा। इसे हम अच्छे से गर्म होने देंगे। अभी हम इसमें स्क्रैम्बल्ड एग्स बनाएंगे। तो मैं छः अंडे का यूज़ कर रही हूँ, आप दस तक यूज़ कर सकते हो। और जो मेरे फ्रेंड्स नॉनवेज नहीं खाते हैं वो इस प्रोसेस को स्किप करें, टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। आप बिना एग्स के भी बहुत टेस्टी बना लेंगे। छः अंडे मैंने डाल दिया है। इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसे तले से चलाते हुए हम इसे फ्राई करेंगे। देखिए इस तरीके का हमें बना लेना है। ये बन गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक ज़रूर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। अब हम कढ़ाई में डाल देंगे तीन बड़ी चम्मच तेल। गरम तेल में डाल देंगे प्याज। तो प्याज हमें इतना लेना है जितना पास्ता होगा उसके आधा। तो पास्ता है चार सौ ग्राम, प्याज लेंगे हम दो सौ ग्राम। प्याज कम ना डालें, आप थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। प्याज को हम लाल होने तक फ्राई करेंगे। देखिए प्याज लाल हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। टमाटर हमने 200 ग्राम लिया है। यहाँ पर हमने टमाटर की क्वांटिटी और प्याज की क्वांटिटी सेम रखी है। अब टमाटर गया है तो हम इसमें नमक भी डाल देंगे। नमक आप इसमें स्वाद के अनुसार डालें। एक बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि टमाटर हमें खट्टे लेने हैं, इसीलिए देसी का यूज़ करें। आप खटासपन अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं, मीन्स आप टमाटर अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। अब हम इसे ढक करके अच्छे से मैशी होने तक पका लेंगे। इस रेसिपी में खट्टे के लिए और कुछ भी यूज़ नहीं होगा। चार मिनट हो चुके हैं, एक बार चेक कर लेती हूँ। तो देखिए टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, पूरे मैशी हो रहे पेस्ट जैसे। तो हमें इतना ही चाहिए था। अब हम इसमें डाल देंगे बॉइल्ड पास्ता। तो सारा पास्ता ऐड कर दें। इसमें जो थोड़ा थोड़ा पानी है वही इसमें अच्छा टेक्सचर लाएगा। सभी को अच्छे से मिक्स कर दें मसालों के साथ।
इस तरीके से तले से चलाते हुए ये मिक्स हो गया है। इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और काला नमक डाल दें स्वाद के अनुसार। काला नमक ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे हम थोड़े देर के लिए कवर कर देंगे, सिर्फ एक से डेढ़ मिनट तक, ताकि ये अच्छे से मसालों में मिल जाए। देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ी चम्मच केचप। केचप जो है टेस्ट को बैलेंस करेगा और अच्छे से मिक्स कर दें। इसमें हम ऐड कर देंगे स्क्रैम्बल्ड एग्स। मैं सारा एग्स अभी ऐड नहीं करूँगी, थोड़ा सा बचा लूँगी गार्निशिंग के लिए। और अच्छे से पास्ता में इसे मिक्स कर दें, पूरे पास्ता में अच्छे से मिल जाना चाहिए। तो देखिए इस तरह से हमने मिक्स कर दिया है। अब पास्ता में जाएगी इसकी जान, जो कि है pav bhaji masala, एक बड़ी चम्मच ऐड कर दे, अच्छे से मिक्स कर दे। अगर कभी भी आपने ऐसा नहीं बनाया है तो ज़रूर एक बार बनाइएगा, आप फ़ैन हो जाओगे इस पास्ते के। ये बन गया है। अब हम इसे ढक देंगे दो तीन मिनट के लिए ताकि अच्छे से मसालों के साथ ये मिक्स हो जाए। तो चलिए हो गया दो मिनट, अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। आप इसका कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, ये इतना टेस्टी बनता है ना, और एकदम new receipe है, बहुत मज़ा आएगा इसे खा करके। आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना। जो हमने एग बचा के रखा था उससे हम इसे गार्निश कर देंगे। अगर आप एग नहीं भी यूज़ करोगे तो भी ये बहुत टेस्टी बनती है। ये रेसिपी तो मैंने आपको दे दी, अब जल्दी से जाइए किचन में और बनाइए। अगर खाने के बाद आपको ये टेस्टी लगती है तो आइए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए friends, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.